तो मूवी की सुरुवात होती है एक आधी राद से जहां पर हम इस मूवी के मेन करेक्टर यानि Sam Flynn को देखते हैं जो की अपने पिता केविन फिलिन से बाते कर रहा होता है सैम के पिता उसे यंत्रजाल यानि एक ऐसी दुनिया के बारे में भताते हैं जो कि कैविन दुआरा बनाई गई थी वे उन्हें कहते हैं कि वो दुनिया काफी सुन्दल थी और साथ ही खतरनाक भी सैम के पिता उसे ये भी कहते हैं कि वे वहाँ ट्रोन से मिले जो कि इंसानों के लिए लड़ता है वे कहते हैं कि ट्रोन ने उससे कुछ ऐसी चीजे बताई जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता जैसे डिस्क से लडाई करना वहाँ कैविन ने एक ऐसी बाइक चलाई जो कि लेजर की पटडियों पर दोड़ती है कैविन सैम को कहते हैं कि उन दोनों ने मिलकर प्रोग्रामस और इंसानों के लिए यंत्रजाल की एक नई दुनिया बनाई साथ ही वो ये भी कहता है कि वो हमेशा वहाँ नहीं रह सकता जिसकी वज़े से उन्होंने वहाँ अपना एक हमसकल बनाया जो कि इंसानों की तरह सोच सकता है और साथ ही चीजों को समझ भी सकता है जिसका नाम उन्होंने क्लू रखा है वही पर कैविन अब सैम से बात करने के बाद काम पर जा रहा होता है लेकिन काम पर जाने से पहले वो सैम से कहता है कि कल हम दोनों वीडियो गेम्स खेलने के लिए जाएंगे और ये कहने के बाद वे वहाँ से चले जाते हैं और अगले दिन हम देखते हैं कि न्यूज में ये बताया जा रहा होता है कि एनकॉम कमपनी के सीओ कैविन फ्लेन लापता हो गए हैं और साथ ही न्यूज में कैविन की लाइफ के बारे में बताते हैं कि 1985 में उसकी वाइफ की अचानक से मोथ हो गई थी और उसके बाद वे अपने बेटे की साथ ही रहने लगे थे अब एनकॉम कंपनी के सभी मेंबर्स ने ये एलान किया कि कैविन के पार्टनर एलन ब्रैडली से कारोबार वापिस लिया जाता है वही पर कैविन के दोस्त ब्रैडली का ये मानना है कि कैविन लापता नहीं है बलकि एक ऐसा सपना साकार करने में लगा है जो कि इंसानों की जिन्दगी को बदल देगा वहीं पर हम देखते हैं कि सैम अपने दादा दादी की देख रेक में रहता है और वो अपने पिता को काफी मिस भी करता है लेकिन उसके पिता कैविन का अभी भी कोई पता नहीं चलता गाइज अब यहां पर मैं आपको थोड़ा सब बीच में रो आते थे और साथ ही आइसोस को छोड़ कर वहां की सभी प्रोग्राम केविन दुआरा ही बनाए गए थे और अब गाइस हम अपनी मूवी की तरफ बढ़ते हैं जहां पर हम देखते हैं कि सैम अब बढ़ा हो चुका है और अब वो अपने डैड की बाइक लेकर एंकॉम कंप सैम के पास पहुचता तब तक सैम सिस्टम को हैक करके एंकॉम ओएस 12 को इंटरनेट पर अपलोड कर देता है जिससे कि वह सभी के लिए फ्री हो जाए और जब यह बात वहां के सभी मेंबर्स को पता चलती है तो वह काफी गुसा होते हैं लेकिन ब्रैडली अंदर ही अंद Siika cha Tour eg a cat जाता है और फुलिस उसे पकड़ लेती है लेकिन बाद में उसे चोड़ दिया जाता है अगले सीन में हम देखते हैं कि ब्रैडली सेंसे मिलते हैं और उसे जोइन करने के लिए कहते हैं लेकिन सैम को कमपनी जोइन करने में कोई इंटरस्ट नहीं होता फिर ब्रैडली सैम को बताता है कि उसे उसके पिता का मैसिज मिला है सैम उसे कहता है कि उसके पिता या तो मर चुके हैं या तो कहीं एस कर रही हैं लेकिन ब्रैडली उसे समझाते हैं और उसे वीडिय गेम की मार्किट में पहुंच जाता है और वहां पहुंचने पर वो देखता है कि वहां काफी सारी वीडियो गेम्स होती है और तभी उसे वो वीडियो गेम दिखाई देती है जिसपे की ट्रोन लिखा होता है सैम उस वीडियो गेम के पास जाता है और उस वीडियो गेम में क चारा है अब सी मुस रास्ते से नीचे उतरता है और वहां पहुंच जाता है जहां पर उसके फ़िता की लैब ती वحज पहुंचने पर सईं को हैक करने के लिए कुछ कमांड कर रहा होता है कि तभी वहां लगी लेजर मसी content स्टार्ट हो जाती है और वो उस यंत्रेजाल में पहुँच जाता है वो यंत्रेजाल पूरी मसीनी दुनिया होती है जिसे देखकर सैम को उस पर यकीन नहीं होता तभी दो लोग आकर उसे पकड़ लेते हैं और उसे खेलने के लिए बाकी प्रोग्राम्स के साथ भेज देते हैं वहां सैम को खेलने के लिए तयार किया जाता है और खेलने के लिए उसे एक डिस्क दी जाती है जिसमें कि उसकी सारी ब्रेन मेमोरी रिकोर्ड होती है बाकी के प्रोग्राम्स के साथ सैम काफी अच्छे से खेलता है और सभी प्रोग्राम्स को नस्ट कर देता है अब सै कर रिंजलर को पता चल जाता है कि ये प्रोग्राम नहीं है व कर दो उस से पूछता है कि अपनी पैचान केâmने तो Sam कहता है और नाम सैं फिल इन है और यह सुनने के बाद क्ल्यू अपने लोगों को उसे अपने पास लाने के लिए कहता है जभ कलू सैं के सामने आता तो Sam उसे देखकर कहता है डैड और तभी क्लू Sam की डिस्क लेकर उसे चेक करता है बट उसे वो नहीं मिलता जो वो चाता है Sam उसे कहता है कि लगता है कि आपको अपने बेटे से मिलकर कुछ खास खुशी नहीं हुई तब क्लू कहता है कि मैं तुमारा डैड नहीं हूँ मगर मुझे तुम से मिलकर बहुत खुशी हुई और ये सुनने के बार सेम समझ जाता है कि वो clue है उसके डैड का हमसकल वही पर हम देखते हैं कि सेम को अब दुबारा से एस्टेडियम में लाया जाता है लेकिन अब की बार उसका मुकाबला clue के साथ होता है दो टीम के साथ गेम स्टार्ट होता है जिसमें की एक टीम क्लू की और दूसरी सैम की टीम होती है इन सब को लेजर इस्टिक दी जाती है जिसमें लगे बटन को प्रेस करने से ये लाइट साइकल में कनवर्ट हो जाती है जोकी एक तरह से लेजर लाइन छोड़ते हुए चलती है और जो कोई भी उस लेजर लाइन के बीच में आता है वो डिस्ट्रोय हो जाता है इसी के साथ उनका मुकाबला लाइट साइकल दुआरा स्टार्ट हो जाता है लेकिन आखिर में वहाँ सैम और क्लू ही बचते हैं सैम के डैड ने बचाया था और अब वो सैम को एक जगया पर ले जाती है जहां पर सैम अपने रियल डैड से मिलता है सैम के डैड अपने बेटे से मिलकर काफी खुश होते हैं और पूछते हैं कि तुम यहां तक कैसे पोचे तो सैम उनका जवाब देते हुए कहता है कि से केवर एक ही सवाल पूछता है कि आप वापिस क्यों नहीं आए कैविन उससे बताता है कि जब हमने ये दुनिया बनाई थी तो एक चमतकार हुआ था आइसोस जो की एक नए किसम का प्रोग्राम था वो अपने आप ही बन गए थे आइसोस के दुआरा एक परफेक्ट सकती थी और ये तोफा मैं दुनिया को देना चाहता था लेकिन एक दिन क्लू ने मेरे साथ बकावत कर दी और मुझे बचाने के लिए ट्रोन ने अपनी जान दे दी दरसल असलियत में ट्रोन मरा नहीं था क्योंकि जब ट्रोन क्लू से मुकाबले में हार जाता है तो वो उ सबी आइजोस को खतम कर दिया लेकिन जब मैं बाहर निकलना चाहता था तो डैलीज बंद हो गई दरसल जिन मसीन और लेजर से सैम अंदर आया था वो बिना इलेक्रिसिटी के नहीं चल सकती और उसे सिर्फ बाहर से ही खोला जा सकता था इसलिए केविन दुबारा घर नही कर देते हैं और कहते हैं कि क्लू ऐसा ही जाता है वो मेरी डिस्क के दुवारा इनसानी दुणिया में जाना चाता है साथ ही वो यह भीlerde आहिन घ क्योसी आए कि जीतना है तो भैठर होगा कि हम नहीं खेले और ये कहने के बाद वे वहां से चले जाते हैं वहीं पर क्योरा सैम को कहती है कि क्लू को खतम करने पर कैविन भी खतम हो जाएंगे तबी सैम क्योरा से गुस्से में कहता है कि मैं अपने डैड को बचा कर ही रहूंगा और ये कहकर वहां से चला जाता है थोड़ी क्यूरा से वो मैप लेकर तुरंत वहां से E-bike लेकर निकल जाता है वहीं पर हम देखते हैं कि केविन को अब सैम की चिंता होने लगती है जी की वजहे से अब सैम से मिलने के लिए اسके room में जाते हैं लेकिन सैम room में नहीं होता और यह देखकर कैविन क्योरा से गारी तयार करने को कहते हैं अब कैविन और क्योरा सैम को बचाने के लिए जाते हैं वही दूसरी तरफ सैम क्योरा के बताए जगे पर पहुंच जाता है और जब वह वहां पहुंचता है तो क्लू के गार्ड्स को उसकी इबाइक मिल जाती है जिसे में कलू के पास ले जाते हैं और उस वह क्लू के लिए काम करता था वहश्यू Waq को चैक करता है और उसे पता चल जाता है कि वह वहां कहां नहीं आई है और यह जानने के बाद क्लू Ox कर आदमी और पहुंच जाते हैं जहां पर कै कहती है कि अगर तुम्हें जूज से मिलना है तो पहले तुम्हें कैस्टर को मनाना पड़ेगा और यह सुनने के बाद सैम के साथ कैस्टर से मिलने चला जाता है सैम से मिलने के बाद कैस्टर उसे एक अलग कमरे में ले जाता है जहां पर वो बताता है कि वही जूज है और यह वी उस पर हमला कर रहे होते हैं तो तभी वहां क्योरा आ जाती है और उनसे लड़ने लगती है लेकिन इस लड़ाई के दोरान क्योरा का हाथ कर जाता है और तभी वहां कैविन भी आ जाता है और उन सभी प्रोग्राम को खतम कर देता है और जब कैविन और सैम क्योरा को लेक क्योंक तक सब्गरीट मांगते हैं। इस सहर की राजगदी कोद hall स argent cheeto जैसे लिए वो डिस्क के पास आती है कि तभी उसके आजमी वहां depend सेट कर देते हैं और से चले जाते हैं उनके जाते ही वें सभी भॉण्स ब्लास्ट हो जाते हैं जिसकी वज़े से जूज और जैम मल जाते हैं अब सैम, कैविन और क्योरा दहलीच तक जाने के लिए एक लेजर पर चलने वाली माल गाड़ी पर चड़ जाते हैं वही पर कैविन क्योरा की सिस्टम को ठीक करते हैं क्योरा की सिस्टम को री स्टोर करते समय सैम को पता चलता है कि वो एक आइसो है और ये देखकर वो काफी हैरान हो जाता है कैविन कहता है कि क्योरा एक आखिली आइसो है और इसलिए मैंने इसे क्लू से बचा कर रखा क्योरा को ठीक करने के बाद कैविन मेडिटेशन करने चला जाता है रिबूट होने के बाद क्योरा बिल्कुल पहले जैसी हो जाती है और वो सैम को बताती है कि जब क्लू के प्रोग्राम्स मुझे मालने के लिए आये थे तो कैविन ने मुझे बचाया था साथ ही वो सैम से ये भी कहती है कि तुम्हारे पिता के मुझ पर काफी एसान है वही पर हम देखते हैं कि जब वे दोनों बाते कर रहे होते हैं तो तब ही उनका रास्ता बदल जाता है और वे उस जगह पर पहुंचते हैं जहां पर क्लू की सेना होती है वहाँ पहुचने पर कैविन को पता चलता है कि क्लू नए प्रोग्राम्स नहीं बना सकता वो या तो उन्हें डिस्ट्रोई कर सकता है या बदल सकता है अब यहाँ पर क्योरा अपनी डिस्क को कैविन को देकर निकल जाती है ताकि कैविन और सैम बच सके और जैसे ही वो वहां से निकलती है कि तभी उसके सामने एक प्रोग्राम आ जाता है जो कि उसे पकड़ लेता है और उसे एरेस्ट कर लेता है उस प्रोग्राम को देखकर कैविन को पता चल जाता है कि ये ट्रोन है जो कि अब भी जिन्दा है और अब वे दोनों क्योरा को दिखाई देती है जिसे देखकर वो समझ जाता है कि क्लू को बहारी दुनिया में जाने का रास्ता पता चल गया है तभी सैम केविन से कहता है कि आप फ्लाइंग डैक पर एक सवारी के साथ मेरा इंतजार करना मैं क्योरा और डिसको लेकर आ रहा हूं यह सुनने के बाद उसक सारे प्रोग्राम को read कर देता है euks निकाल लेता है और साथ ही वह लोत मेसे क्योरा के बारे में पूचता है कि तब्सक्राया काफी घबरा जाती है कि तब्सक्राइब करना कर देता है और क्योरा को उनसे बचा कर एक फ्लाई मशीन की मदद से अपने डैड तक पहुंच जाता है वहीं पर हम देखते हैं कि जब सैम उस डिस्क को निकाल रहा होता है तो तभी अरारम की वज़े से क्लू को उसका पता चल जाता है जिसकी वज़े से वह अपनी टीम को लेकर उन सभी का पीछा करता है और उन क्या से क्या बन गए जिसे सुनने के बार ट्रोन का ध्यान बटक जाता है और वह इंसानों के लिए लड़ने लगता है लेकिन क्लू काफी ताकतवर होता है जिसकी वज़े से वह ट्रोन को माल देता है वहीं दूसरी तरह वे तीनों वहां धैलीज तक पहुंच जाते हैं ल लेकिन तुम ने कहा था कि हम एक अलग दुनिया बनाएंगे लेकिन तुमने वादा तोड़ दिया जैसे कि मैं नहीं समझा था तुमें बनाते फ्यूचर में कुछ ऐसा हो सकता है जिसकी वज़े से उन्होंने पहले ही अपनी डिस्क क्योरा को दे दी थी और यह देखने के बाद क्लू कैविन से पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया तो कैविन उसका जबाब देते हुए कहता है कि वह मेरा बेटा है और मैं अपने बे सब्सक्राइब करड़ें के पीछे आ जाता है देखकर कैविन काफी घबरा जाता है और अपनी पूरी सकत्ती से क्लिएकोल और उसे अपने अंदर लेता है जिसकी वज़ए से वहां एक बहुत बड़ा धमाका होता है और वह पूरा यंत्रेजाल तभा हो जाता है लेकिन सैम सही सलामत बाहर निकल जाता है और वापिस उसी वीडियो गेम की मार्किट में आ जाता है सैम सारा डाटा एक चिप में कोपी कर लेता है और उस चिप को लोकिट बनाकर अपने गले में पहन लेता है सैम को वहां उपर उसे उसके अंकल मिलते हैं और वो कि उसका इंतजार कर रही होती है वही पर हम देखते हैं कि सैम उसे एक असली सुरज दिखाता है जो कि काफी सुन्दर होता है और उसे देखकर क्योड़ा काफी खुस होती है इसी के साथ हमारी मुवी यहां खतम होती है गाइस अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करें और सस्क्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में थैंक्यू